आज हम जानेंगे भारत के दूसरे chief justice M.patanjali shastri के बारे में। M.patanjali shastri का पूरा नाम Mandakolathur Patanjali Sastri था। इनका जन्म 4 जनवरी अठारह सौ नवासी ईस्वी में तमिलनाडु में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित कृष्ण शास्त्री था, जो कि संस्कृत के ज्ञाता थे। शास्त्री जी ने अपनी बीए की डिग्री मद्रास यूनिवर्सिटी से प्राप्त की एवं एलएलबी की डिग्री 1912 में मद्रास यूनिवर्सिटी से ही प्राप्त की। शास्त्री जी ने अपने करियर की शुरुआत एज ए वकील 1914 ईस्वी में मद्रास हाई कोर्ट से की। शास्त्री जी कर कानून के विशेषज्ञ थे। शास्त्री जी बाद में मद्रास हाई कोर्ट के Chief Justice भी बने। शास्त्री जी को 6 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में फेडरल कोर्ट यानी सुप्रीम कोर्ट में जज के तौर पर प्रमोट किया गया। बाद में भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश की मृत्यु के उपरांत शास्त्री जी सबसे सीनियर जज होने के कारण भारत के दूसरे मुख्य न्यायाधीश बने और वे रिटायरमेंट तक इस पद पर बने रहे। रिटायरमेंट के बाद भी वे बहुत सारे संस्थाओं के एक्टिव मेंबर के तौर पर काम करते रहे, जैसे कि प्रो चांसलर रहे दिल्ली यूनिवर्सिटी के उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ छप्पन तक। वे इंटरनेशनल लॉ एसोसिएशन के एक्टिव मेंबर भी रहे। वे जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन से अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक मद्रास विधानसभा में भी कार्य किया और वे कई संस्थानों में भी अपना बहुमूल्य योगदान दिया। शास्त्री जी का निधन चौहत्तर वर्ष की आयु में दिल का दौरा पड़ने के कारण उनके दामाद के आवास में दिल्ली में हो गया।